खरगोन जिले की कसरावत तहसिल की ग्राम साहिता में हाथ खरगा हेंडलूम में पानी घुज जाने से हजारों का नुफसान हो गया है हेंडलूम संचलक गजानन केवट ने बताया कि हेंडलूम में कच्चा माल और मशीने रखी थी जो मशीनों में भी पानी और किजल घुस गया है जिसमें मशीने भी खराब हुई है और वहाँ पर तेयार माल, सालियां वह भी इस पानी की वज़े से खराब हो गई है जिसकी वज़े से उन्हें आर्थिक छेटी पोची है गजानन का कहना है कि शासन से मैं चाहता हूँ कि मुझे आर्थिक सहायता मिले और मैं फिर से हेंडलूम चलू कर सकूँ गजानन ने बताया है कि नुकसान करीब 50 से 60 हजार रुपे तक का हुआ है इसी तरह तुफान में कई मकानों के छट और दिवारे भी गिर गई है गरों में पानी घुज गया है कसरावा से अकिल खान की रिपोर्ट इंडलूम में पानी घुजा है किस तरह से घुजा है ये खेट का पाला पुड़ जाने से इधर आ गया हूँ करी फ़वन में हो तो पूरा नुक्सान हो गया हूर कि असमें पीरा प्रोना लुक्सान क में क्चा माल जो इधा सब खरावुकर उसमें में में मतलब मेरे इसमें थोड़ी वो साडियां पढ़ए ती एंच्छा giving थो भी थे था ताकि मतलब थोड़ा हुज़ा पीछे काम भी कुछ हो जाए और मेरी जो नुकसान होगा है उसकी भरपाई है क्या नाम है आपका में गजानन केवट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें